Diffusion of innovation. देखिए diffusion मीन्स फैलना, diffusion मीन्स क्या होता है, डिफ्यूज हो जाना, फैल जाना। Innovation यानी कि जब कोई नया प्रोडक्ट मार्केट में आता है, कोई नया क्रिएटिविटी मार्केट में आता है, कोई नई सर्विस आ रही है, तो उसको हम कहते हैं Innovation. तो कोई भी मार्केट में जब नया प्रोडक्ट लॉन्च होता है तो वो कैसे जो है मार्केट में जो है पूरे मार्केट में फैलता है, कितने टाइम पीरियड में फैलता है, उसी को क्या कहते हैं, diffusion of innovation. Diffusion of innovation is a theory that seeks to explain how, why and at what rate new idea and technology spread. यानी जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है, कोई नया आइडिया आता है, तो वो कैसे, क्यों और किस रेट पे जो है फैलता है कस्टमर्स के बीच में, मार्केट में, उसी को, उसी की स्टडी को हम क्या कहते हैं, diffusion of innovation कहते हैं। Is a theory, diffusion of innovation is a theory that explain how over a period of time an idea और product offering gains popularity और diffuse through social system and culture. तो कैसे जो है किसी एक पर्टिकुलर एक महीने में, एक वीक में कैसे कोई आइडिया, कोई प्रोडक्ट है जो पॉपुलर हो जाता है, जो आप कहते हो ना वायरल हो गया। वायरल हो जाना मतलब कि कितनी जल्दी कोई चीज़ वायरल होती है, यानी कि कितनी चीज़ जल्दी जो है लोगों को उसके बारे में पता चलता है। कई बार आपने यूट्यूब पे वीडियो देखा होगा, कई जगह पे वीडियो देखते होंगे, तो आप को जब तक पता चलता है तब तक पता चलता है कि वो एक हफ्ते पुराना वीडियो होता है। तो यानी कि उसको स्प्रेड होने में कितना टाइम लग गया, एक हफ्ते लग गया। तो किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड में कोई आइडिया या कोई प्रोडक्ट ऑफरिंग कैसे पॉपुलर होता है किसी सोशल सिस्टम में, कल्चर में, मार्केट में, तो उसी को क्या कहते हैं, diffusion of innovation कहते हैं। तो एवरेट रॉजर्स थे जो कि प्रोफेसर है कम्युनिकेशन स्टडीज़ के, उन्होंने इस थ्योरी को पॉपुलराइज किया था। उन्होंने बुक लिखी थी diffusion of innovation, जो कि 1962 में पब्लिश हुई थी। उसी में जो है उन्होंने diffusion of innovation का जो है पॉपुलराइज किया कि diffusion innovation भी, diffusion of innovation भी कोई एक टर्म होता है, कोई टॉपिक होता है, कॉन्सेप्ट होता है, जिसमें कि Innovation कैसे जो है डिफ्यूज होता है मार्केट में, सोसाइटी में, उसके ऊपर उन्होंने बुक लिखी हुई थी। तो diffusion of innovation I hope clear हुआ होगा कि कैसे किसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड में कोई आइडिया, कोई नया, कोई नया आइडिया, कोई नया प्रोडक्ट जो है वो पॉपुलर होता है किसी मार्केट में, कैसे लोग कस्टमर जा, कस्टमर जानते हैं, कब जानते हैं। कई बार होता है कि बहुत सारे मार्केट में ऐसे ऐसे ब्रांड्स होते हैं जिसके बारे में हमें पता ही नहीं होता है, लेकिन एक्चुअली वो मार्केट में होते हैं। क्यों? क्योंकि उसका diffusion of innovation क्या है, स्लो है, वो जल्दी से डिफ्यूज़ नहीं हुआ। तो diffusion of innovation के बेसिस पे कस्टमर्स को जो है फाइव कैटेगरी में बांटा गया है, innovator, early adopter, early majority, late majority और लेगार्ड्स। यानी कि कैसे कितनी जल्दी लोग एक्सेप्ट करते हैं। तो जो इनोवेटर होते हैं, तो जैसे ही कोई नया मार्केट में नया Innovation होता है तो उसको जो जल्दी तुरंत जो है एब्जॉर्ब करते हैं, तुरंत जो है उसको एक्सेप्ट करते हैं, उन लोगों को हम क्या कहते हैं, इनोवेटर। और नॉर्मली 2.5% होते हैं टोटल मार्केट में जो कस्टमर्स होते हैं, उसमें से 2.5 कस्टमर्स जो होते हैं वो इनोवेटर्स होते हैं। और जो जैसे ही कोई नया मार्केट में Innovation होता है उसको तुरंत वो जो एक्सेप्ट करते हैं, उसको तुरंत परचेज करते हैं, उसको यूज़ करते हैं। उसके बाद कुछ लोग होते हैं जो उसको एक्सेप्ट करते हैं, तो उनको हम कहते हैं अर्ली एडॉप्टर। वो 13.5% होते हैं टोटल मार्केट का, 13.5% लोग होते हैं जो कि अर्ली अडॉप्टर कहलाते हैं, यानी कि जो इनोवेटर के बाद उस प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं। उसके बाद फिर अर्ली मेजॉरिटी आते हैं जो कि 34 परसेंट होते हैं, उसके बाद लेट मेजॉरिटी आते हैं जो कि 34 परसेंट होते हैं, फिर लास्ट में लेगार्ड्स आते हैं। यानी कि जब अब उसके बिना काम चलेगा ही नहीं तब वो लेगार्ड्स वाले जो कैटेगरी के कस्टमर्स होते हैं वो लोग क्या कहते हैं कि अब चलो खरीद ही लेते हैं। जैसे कि आपके टाइम पे क्या हो गया कि अब बिना मल्टीमीडिया फ़ोन के आपका कोई काम ही नहीं होगा, तो अब आपने क्या किया कि मल्टीमीडिया फ़ोन परचेज किया, नहीं तो अभी तक आप बेसिक फ़ोन ही यूज़ कर रहे होते हैं। तो उस टाइप के कस्टमर्स को हम क्या कहते हैं, लेगार्ड्स कहते हैं। तो early innovator, innovators are technology enthusiast. ये क्या होता है, टेक्नोलॉजी इंथुसिस्ट होते हैं कि जैसे ही कोई नई टेक्नोलॉजी है तुरंत जाके मार्केट में इसको परचेज कर लेते हैं। तो उस टाइप के कस्टमर्स को क्या कहते हैं, इनोवेटर्स होते हैं, और ये नियरली 2.5% ही होते हैं। अर्ली अडॉप्टर ये क्या होते हैं, ओपिनियन लीडर होते हैं, carefully search for new technologies for competitive advantage, are fewer price sensitive and willing to adopt the product if given personalized solution and good service support. तो अर्ली अडॉप्टर यानी कि ये कौन से होते हैं, जो कि ओपिनियन लीडर टाइप के होते हैं, और ये कंपिटिटिव एडवांटेज यानी कि जो नई टेक्नोलॉजी है, जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी है उसके बीच में एडवांटेज ज़्यादा है, जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है वो ज़्यादा एडवांटेज देती है, क्या कहते हैं उसको फिर जो है परचेज करते हैं, उसमें प्राइस सेंसिटिव ज़्यादा नहीं होते हैं ये लोग। तो उसको एब्जॉर्व करके उसके बाद ये ओपिनियन अपना देते हैं कि हाँ ये प्रोडक्ट सही है फिर नहीं सही है। उसके बाद अर्ली मेजॉरिटी होते हैं who adopt the new technology when its benefit are proven and a lot of adoption has already taken places. तो जब अर्ली अडॉप्टर जो ओपिनियन लीडर होते हैं ये अपना ओपिनियन दे देते हैं कि हाँ ये प्रोडक्ट अच्छा है इसको यूज़ करना चाहिए, हाँ ये प्रोडक्ट ख़राब है इसको नहीं यूज़ करना चाहिए। तो जब ये ओपिनियन फैल जाता है तो उसके बाद जो लोग कस, जो कस्टमर्स जो हैं इसको अडॉप्ट करते हैं innovation को, उनको क्या कहते हैं, early majority who adopt the new technology when its benefit and proven and a lot of adoption has already taken. तो जब उसका बेनिफिट प्रूव हो जाता है कि हाँ ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है इसको यूज़ करना चाहिए, तब ये जो है उस प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं, तो उनको हम अर्ली मेजॉरिटी कहते हैं। वहीं पर लेट मेजॉरिटी ये क्या होते हैं, कंजर्वेटिव होते हैं, ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, टेक्नोलॉजी शाई होते हैं, जल्दी से नई टेक्नोलॉजी जो है एक्सेप्ट नहीं करते और प्राइस सेंसिटिव भी होते हैं, प्राइस को भी ये फैक्टर देखते हैं, तो इनको क्या कहते हैं, लेट मेजॉरिटी। और लास्ट में क्या आता है, लगार्ड्स, जो ये ट्रेडिशनली बाउंड होते हैं और innovation को रजिस्ट करते हैं, यानी कि innovation चाहते ही नहीं है, लेकिन जब होता है कि अब उसके बगैर काम ही नहीं चल पाएगा तो फिर ये क्या करते हैं, उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो innovation के diffusion, जो diffusion of innovation है उसके बेसिस पे कस्टमर्स को इन पांच कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। Innovators 2.5%, early adopter 13.5, early majority 34%, late majority next 34% और लेगार्ड्स लास्ट 16%। ये diffusion of innovation के यानी कि जैसे ही मार्केट में नया प्रोडक्ट आया सबसे पहले इनोवेटर पहुंच जाते हैं, फिर अर्ली अडॉप्टर उसको यूज़ करते हैं, फिर अर्ली मेजॉरिटी वाले यूज़ करते हैं, फिर जो लेट मेजॉरिटी कैटेगरी के कस्टमर्स आते हैं, फिर लेगार्ड्स वाले चले जाते हैं जब वो पूरे मार्केट में चल जाता है उसके बगैर काम नहीं चल सकता है। Wish you all the best, keep watching.